Welcome to KS Academy टाइप, कहने का मतलब है कि हमें application किस तारा की रखनी है कि airbase application रखनी है या native base रखनी है पासपास वाली Bluetooth वाले application रखनी है जसे एक game खेलते हैं? के Hub एक मेरे पास Canada 1 करके application है एक मेरे सन्वाजाव करके इधेर तो लिक्ति जी कहल सकते हैं। इसने ये रोक लगा दी कि एक कमरे में बैठके खेल सकते हैं लेकिन इस वाली कैरम ने क्या का कि भाई मैं दिल्ली में बैठा हूं तू मुंबाई में बैठ जा कोई चक्र नहीं लेकिन हम कैरम खेलेंगे हम कैरम खेलेंगे सो यह airbase होगी यह पास-पास की होगी है ना सो पहला चीज कि हमें application type decide करना होगा design consideration for mobile computing में पहली चीज क्या है decide application type ठीक है सबसे पहली चीज वो कि application type decide करो then second change जो तुम लिखो that is don't worry about the phone platform don't worry about phone platform की concept platform पे चल रहा है उससे तुम्हें कोई लेना देना नहीं तुम्हें सिर्फ ध्यान देना है कि तुम्हारा जो तुम बना रहे हो तुम जो app बना रहे हो तुम जो application बना रहे हो वो सहीं बन रही है ठीक है जो तुम्हें design consideration जो चाहिए तुम्हें उससे mobile के platform से phone platform से कोई लेना देना नहीं है ठीक है don't worry if your application doesn't work on some devices कि माल लो मेरी application किसी एक device में काम नहीं कर ली कोई चक कर ली मैं उसको filter out करोगा लेकिन दूसरी mobile ने 10 devices में काम कर ली आगर 10 devices में काम कर ली है और एक में नहीं भी कर ली कोई चक कर ली मैं उसको filter out कर लो मैं इसके अंदर कुछ changes लाके इसको काम करवान रहना शुरू कर दूना है हना सो उससे हमें कोई लेना देना है हमें सिर्फ देखना है कि हमारी application क्या सहीं बन रही है ठीक है ठीक है थर्द चीज storage storage कि storage में क्या बोलेंगे कि phone की memory कोई हमारे पास one tv करके hard disk तो है नहीं phone की memory है तो उसको हमें तरीके से यूज करना होगा ठीक है अगें 4 चीज memory usage same वही चीज कि memory को यूज करने का एक प्रॉप पर दे हूँ हम यह ना दे दर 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 memory यूज करते चाहें हां यह भी चीज है कि माल लो अगर मैं अपनी आप बहुत अच्छी बना हो तो मेरे को इससे कोई लेना दाना नी तो इसमें यह भी तीक से तो nothing much nothing much go wrong if your application कि अगर तुमारी application if your application do well यह if your application is well ठीक है कहने का मतलग मैं Snapchat की बात कर लेता है सबको पता है जीतनी यह memory खाती है ना WhatsApp खाएगा ना Instagram Snapchat सबसे जादी memory खाती है लेकिन फिर भी हम इसको use कर देते हो क्यों क्योंकि बंदे ने बना दिया है इसको अश्या हना so memory usage से इसका कोई लेना देना नहीं हम फिर भी use करेंगे करेंगे पले हमारे phone में बार बार वो notification आती जा कि your storage device is out of जो भी है हना उससे हमें कोई लेना देना नहीं होता हमें तो Snapchat ही use करनी है जो मरती हो जा हमें तो अपने streak बेजने है हना so यह आ गया तुम्हारा memory usage ठीक है then battery अब फोन की battery के बारे में तो हमें सोचना ही पड़ेगा बई सारा दिन चलाना है फोन तो battery के बारे में भी सोचके हमें applications बनानी पड़ेगी ठीक है obvious ही बात है graphics भी देखेंगे हम थोड़े वा जिसके graphics अच्छे होंगे चेज भी चलेगी ठीक है जो जितना सुंदर उत्रे लोग उसके बीच ठीक है तो ग्रैफिक भी हम इसमें देखेंगे ठीक है एक और चीजा अच्छा चल रही है कि cloud कि हमारा data store हो में वापिस पहले क्या होते है हम एक game आते थी snake की हमें अगर out cut जाती थी थी ना और वहीं से शुरू हना सो बेसिकली mobile application में एक एक चीज का ले रहो जरूरू हम गेम में ही है हम बड़ी सारी चीज़ों में जा सकते है वाटसप में जा सकते है वाटसप में मैं से हमारे store हो है हना सो cloud का भी बहुत बड़ा role है इसमें सो यह हमारे design consideration for mobile computing एक चीजा मेरे खाल से याद होगी होगी सबके दिमार के कि क्या चीज क्या है क्या चीज क्या है सबके दिमार कमें चीज घुजगी होगी कि जब क्या चीज है एक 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 जामपल लेकर मैंने चीज में जाएगे So I think सबके बास समझाएगोहगी So that's all for this presentation. Thank you.